प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल, जो कहिए सब एक के हैं। आज हम आए हैं एक ऐसे मार्केटिंग जगह पर जो छः महीना के बाद जहाँ पे बाजार सजा है। हालांकि ये कॉम्प्लेक्स मार्केटिंग कॉम्प्लेक्स सरकार का है और नगर निगम के अधीन है और यहाँ पे वेंडरों को लाकर बसाया गया था। बहुत आंदोलन हुआ इसको भी खोलने के लिए। यहाँ पे देख लीजिए, आज से खुला है, लिखा नो मास्क नो एंट्री, बिना मास्क के आपको घुसने नहीं दिया जाएगा। हर आने जाने वाले का ऐसे ही पहले थर्मो स्कैनिंग किया जा रहा है। सैनिटाइजर का मशीन लगा हुआ है कि सबको सैनिटाइज करना होगा तब अंदर घुसेगा। का है जी कंबल? छः महीना कैसा बीता?
बहुत खराब स्थिति रहा सर।
क्या हुआ, कुछ कुछ बताइए।
बहुत प्रॉब्लम हुआ घर में सब बच्चा लोग को भी दिक्कत हो गया परिवार का दिक्कत हो गया हम लोग का भी दिक्कत हुआ व्यापार भी ठप हो गया। और क्या बोले इससे ज़्यादा।
ठीक है, चलिए। जूता चप्पल से लेके ये सब बाजार सजा हुआ है, आदमी कम दिख रहा है। आमतौर पे ये अटल वेंडर मार्केट में भीड़ ज्यादा होता था। बरसात में कोई चप्पल खरीद रहा है कि नहीं जी?
अभी तो आज तो दुकान ही खुला है, खरीद रहा है लोग, थोड़ा बहुत ले रहा है।
हाँ। अच्छा।
और बहुत दिक्कत हुआ हम लोगों का, माल भी खराब हो गया है कुछ जो अंदर में रखे हुए हैं।
अच्छा। तो ये कौन कच्चा माल है? अब मतलब कैमरा देख लिए तो जो मन में आए बोल दीजिए।
ना बोलिएगा तो दिखा देंगे अभी लाट वाला माल।
आने क्या, क्या कितना का माल खराब हो गया है?
दस हजार।
दस हजार का माल खराब हो
अभी दिखा देंगे सर, बोलिए ना, अभी तुरंत दिखा देंगे।
तो चप्पल जूता खराब कैसे हो जाता?
ये नहीं सड़ जाता है हवाई में भी दिखा तो नीचे से हवाई वाला बंद डस्ट लग जाता है माल में।
मतलब सट जाता है क्या? अच्छा।
यहाँ रखा हुआ निकालो, निकालो ना, रखा हुआ है यहाँ इधर देखो।
हाँ। अच्छा छोड़िए, हमको मत दिखाइए। आज कितना का सेल हुआ अभी तक?
पंद्रह सौ बेचे।
पंद्रह सौ का बेचे हैं।
जी।
तो छह महीना का किए थे? पूरा माल था मतलब घर में बैठ के?
माल यहीं पर रखा हुआ था, कर्जा लेकर के था।
अरे ये माल हम पूछ रहे हैं, सामान नहीं।
वो माल तो बंद है, वो माल बंद था, इधर उधर से लेकर के चलाए हैं।
हाँ।
हाँ, कर्जा तो हो ही गया है।
कर्जा हो गया है? छह महीना में कितना कर्जा लेके घी पिए?
कम से कम बीस हजार तो होबे किया होगा। ऐसा थोड़ी है कि हम आपसे गलत थोड़ी बोलेंगे। बीस हजार रुपया कर्जा हो गया। कहा है कि बाईस मार्च का जो लॉकडाउन लगा ना, हम लोगों को मौका नहीं मिला दुकान में बेच करके पैसा रखने का।
बीस हजार। हाँ। अच्छा।
हाँ, घर भाड़ा है, मकान और बिजली बिल है, बच्चा का पढ़ाई है।
हम्म।
देखिए ये मैट्रिक पास किया, इसको कॉलेज में डालेंगे, उसका पैसा नहीं है। ग्रेजुएशन अभी करेगा ही जेवियर से, सामने है आपका, मेरा दो लड़का है।
अच्छा।
हाँ।
बैग कितना बिका है?
बैग बिका हज़ार रुपये का।
हजार रुपए का।
हाँ।
छह महीना कैसे चला प- घर पर?
बहुत स्थिति खराब था हम लोग का।
हाँ?
छः महीना बहुत स्थिति खराब से हम लोग गुजरे हैं।
अच्छा तो नगर निगम को आप लोग ये नहीं बोले कि अखबार में एगो विज्ञापन दे दीजिए कि आज से दुकान खुल रहा है ऐसे बोल के?
सब हुआ है टोटल काम हुआ है अभी।
हाँ।
जितना
कोई प्लास्टिक वाला सेट काहे नहीं रखते? मान लीजिए कोई छींक दिया तो बस तो आप गए।
नहीं हम लोग सब रखते हैं सैनिटाइजर भी रखते हैं।
सैनिटाइजर रखे हैं? नहीं।
सब रखते हैं। कस्टमर जैसे छूता हम तुरंत हम लोग देते हैं।
अच्छा ये छू दिया तो सैनिटाइज कर देते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। इनके पास तो पांडे जी का तबीयत ठीक है, लेकिन यहाँ हमको कह रहा था कि लोग की सबसे ज़्यादा आप ही का चांदी था छह महीना आराम से कंबल ओढ़ के घी पिए सुने।
हाँ हाँ हाँ। इसका चांदी थे बाबू बोल।
हैं? कैसा भी था छह महीना, ईमानदारी बोलेगा, था ना माल, रखे थे ना।
छः महीना में कर्जा हो गया है माल का रखेंगे इतना यहाँ तो शुरू से बाजार भी वैसा नहीं था। जब बाजार संभलने लगा तब तक के मार्केट बंद हो गया।
हाँ। अच्छा।
पाँच महीना में जो कर्जा वो तो खरीबे के ना बिजली भी छोड़ा है ना घर स्कूल फ़ीस छोड़ेगा ना होल्डिंग टैक्स छोड़ेगा। सब चीज़ सरकार लेबे करेंगे तो कहाँ से देंगे? देखिए दुकान खोले तो हैं। अब जो आज अभी तो पाँच छः सौ रुपया बिका है इसमें क्या होगा भगवान मालिक है।
आज कितना का सेल हुआ है इनके पास तो पूरा यहाँ है, देखिए, किसका है जी? कहाँ भाग गए हैं?
नीरज इधर आओ।
ठीक है, जाए दीजिए। आपका दुकान है?
जी।
कैसा सेल हो रहा है?
ठीक ठाक है सर बोनी वोनी हो गया है और क्या।
बोनी हो गया।
हम्म।
छह महीना का किया आप लोग ईमानदारी से?
घर में बैठे रहे लॉकडाउन था बस और क्या बोले।
पूरा घर ही में बैठ के बिता दिए।
हाँ।
तो कहीं से कुछ पैसा वैसा था जमा? मतलब घर में उतना था अकाउंट में?
नहीं अकाउंट में इधर खाने के लिए हम लोग अपना मतलब जो भी था सेविंग थोड़ा थोड़ा लेके आते थे उसके बाद उसी से खाते थे।
कर्जा वर्जा नहीं ना लेना पड़ा?
नहीं कर्जा नहीं लेना पड़ा था।
चलिए, महिलाओं से सीख लीजिए आप लोग कैसे बचत करना है, समझे कि नहीं? छह महीना ये भी रही, पर अपना बोली कि कर्जा नहीं हुआ, आप लोग झूठों का कर्जा कर। का? आपके पास तो माल था, हम जान रहे
माल कहाँ से आएगा? हम लोग तो बैठ
आओ पहले से आप बचा के रखे, ये हम जान रहे हैं।
पहले से का महाजन का खा गए जो बचल था सब। जितना सा महाजन ने खा गए तीस चालीस हज़ार पूंजी टूट गया।
महाजन का खा गए। अरे पूंजी टूटना व्यापार में सबसे बड़ा नुकसान होता है।
वही छः महीना बंद है सर तो पूंजी तो टूटेगा ही ना।
हाँ वो तो है ही है।
हाँ उसी का उन्नीस बीस अब जब मार्केट खुल गया तब दिया जाएगा धीरे धीरे।
अच्छा एगो बात बताइए, कोरोना के बंद होने से पहले और अभी खुला तो जो कस्टमर आ रहा है उसका रेट में भी कुछ अंतर आप लोग किए हैं या वो लोग कम पैसा निकाल रहा है?
नहीं नहीं। नहीं नहीं अभी तो ऐसा कुछ ग्राहक भी नहीं है ज़्यादा। जो भी आ रहा अभी रेट तो हम लोग का खुद ही पहले से स्टॉक है तो अभी रेट हम लोग का कुछ बढ़ा हुआ नहीं है।
हाँ। अच्छा। खरीद रहा है, पहले जैसे एगो आता था पैंट खरीदने, शर्ट भी खरीद लिया।
हाँ ग्राहक तो नहीं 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 वैसा नहीं है ग्राहक आ रहा है खरीद ही रहा है। थोड़ा सा बाज़ार तो अभी धीरे धीरे चलेगा ना अभी तो डाउन ही है पूरा।
चलिए, धैर्यवान लोग है ये सब सब यहाँ धैर्यवान है। चलिए, हम आपको और अलग अलग जगह दिखाते हैं। मेरा चेहरा मत दिखाओ, लोगों को पसंद है अटल जी का ही नाम पे जो बना वेंडर मार्केट ही दिखाओ कैसा कैसा आपका महीना।
हैं?
किसी तरह से कटा।
किसी तरह से कटा? का कुछ पूंजी उंजी टूटा का?
पूंजी टूटबे ना किया इतना दिन से दुकान बंद है तो पूंजी तो टूटेगा ही।
ठीक है, दूसरा फ्लोर भी आपको ले चलेंगे, सबका स्थिति का जायजा ले रहे। ये देखिए, आराम इन्हीं को है। खेल लीजिए गेम, गेम खेल लीजिए। क्या है जी, कस्टमर ने है कि आदत है गेम खेलने का आपको? हैं?
कस्टमर नहीं है।
कस्टमर ने है?
नहीं है।
आज कितना का सेल हुआ?
अभी तो नहीं हुआ।
हम्म,
बोहनी हो गया दो चार सौ बिका।
हम्म, चार सौ रुपया बिका है। सुबह से चार सौ बेचे। कितना झूठ बोलते हैं, कैमरा के सामने झूठ बोलने से पाप लगता है जी।
अभी कस्टमर है ही नहीं है तो सन्नाटा है ना।
अच्छा,
ये बाज़ार नहीं है।
आप लोग सब कोरोना का टेस्ट कराए थे?
कोरोना टेस्ट नहीं करा है।
तो ठीक है, चलिए। देखिए इक्का दुक्का लोग आ रहे हैं भीड़ में। इसी तरीके से कहानी चला। हर किसी के पास एक एक कहानी है छह महीना वाला। अरे मुंह ढकिए, मुंह ढकिए। कितना का माल बेचे आज? ईमानदारी बोलिएगा, झूठ नहीं बोलना है।
यही छः सात सौ रुपया बेचे हैं भैया। बहुत।
कितना झूठ बोलते हुए अभी हमको सलीम बोला कि सबसे ज्यादा आप ही का सेल है।
नहीं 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 इंशाल्लाह हमरा चल रहेगा।
हैं? हैं?
रहेगा समय अब यही है कि ऊपर वाला के देन से खुल गया मार्केट कम से कम बैठने का एक जगह मिला।
हाँ,
दो रुपया या चार रुपया जो भी आवेगा सब्जी साग होगा।
हाँ,
बहुत हालात खराब था खुल गया उसकी मेहरबानी है।
हाँ। ओ, तो आप ये नगर निगम को धन्यवाद नहीं दे रहे इसके लिए भी?
ना नगर निगम के धर्म मेहरबानी है उनके कह रहा ना।
ठीक है। पूरा ईद बकरीद तो खराब हो गया कोरोना में।
बिल्कुल ख़राब हो गया।
हैं?
बोल।
ईद में कुछ नया खरीदे थे कपड़ा वपड़ा?
कुछ नहीं कुछ नहीं
हैं? बच्चा लोग का भी घर में
कुछ नहीं।
कैसे बचता है? पैसा वैसा था ईद मनाने के लिए?
कर्जा महाजन किए जैसे भी किए अब तो पूंजी पगा भी ख़त्म हो गया पूंजी पगा के मतलब सोचना पड़ रहा है। आप खुद देख सकते हैं।
कितना पूंजी टूट गया?
कम से कम साठ सत्तर हज़ार रुपया तो हम लोग बैठ के खा गए।
साठ सत्तर हजार बैठ के खा गए। आज का सेल ठीक रहा?
नहीं आज तो पाँच छः सौ रुपया बेचे हैं। जब तक गाड़ी घोड़ा मतलब चालू हो जाएगा ना तो बाज़ार का चढ़ाई चढ़ेगा।
हाँ। कुछ रेट वेट भी बढ़ाए हैं आप लोग?
नहीं रेट तो वही है।
रेट वही है।
वही।
अच्छा पहले जो आदमी आता था मान लीजिए वही कस्टमर वो अब कम खरीद रहा है ज़्यादा खरीद रहा है या पहले जितना खरीदता था उतने खरीद
अभी तो मतलब उतना कस्टमर नहीं आ रहा गाड़ी घोड़ा के चलते।
अच्छा।
टेंपो में मतलब फुल आता था तो टेंपो भाड़ा भी मतलब बढ़ गया। दर देहात के आदमी भी तो आ रहा नहीं रहा टाउन में।
अच्छा।
ये बात है। अब बस उस चलने लगेगा, टेंपो पर चलने लगेगा तो आदमी का आने जाने का रास्ता खुलेगा, खरीद बिक्री।
ठीक है। आप कहाँ से आए हैं?
हम्म?
कहाँ से आए हैं?
कमडारा से।
हैं?
कमडारा।
कमडारा से। यहाँ खरीदने के लिए मार्केटिंग करने।
हाँ।
आपको मालूम था ये आज ही खुला है?
नहीं मालूम।
आप ऐसे ही आए थे?
ऐसे ही है।
पहले आए थे क्या कोरोना काल में इधर अटल वेंडर मार्केट में?
हम्म। आज पहली बार आए हैं यहाँ।
अच्छा।
हाँ।
छः महीना में कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? कैसा बीता छः महीना?
छः महीना साइलेंट साइलेंट रहा पूरा।
अच्छा।
गांव में थे, घर में थे।
हाँ घर में थे। वहाँ बिजनेस करते हैं आपकी नौकरी करते क्या करते हैं?
ऐसे बिजनेस, छोटा मोटा दुकान है।
बिजनेस। तो आप लोग का भी सेल वहाँ ख़त्म हो गया होगा कमडारा में?
हाँ, पूरा खत्म। अभी आजकल खुला है, एक सप्ताह दो सप्ताह हो रहा है।
बहुत हाँ। ठीक है। गांव का और क्या स्थिति है? गांव में सब कोई आया वहाँ मेडिकल टीम वगैरह ये सब?
हाँ, आया था सब चेक के लिए।
चैम्बर ऑफ कॉमर्स इस बात को लेकर पूरी तरीके से विरोध भी कर रहा है, अपना अपील भी दायर कर रहा है कि राज्य सरकार कम से कम मार्केटिंग कॉम्प्लेक्स को खोलने का ऑर्डर दे। अटल वेंडर मार्केट खोलने से उन लोग में एक उम्मीद जगा है कि आज नहीं कल तो हमारा भी मार्केटिंग कॉम्प्लेक्स खुलेगा। हालांकि नगर निगम इन लोग को भी इतना आसानी से नहीं खोलने दिया, इन लोग को बेटा भी नहीं हुआ था फिर भी थरिया पीट रहा था विरोध के स्वरूप में। हालांकि थरिया पीटना हम लोग में अलग अलग परंपरा है। यहाँ के नेता हैं, आज आपका सुने कमाई पूरा टंच हुआ है, ईमानदारी बोलिएगा हमको।
देखिए देखिए, आज तो सिर्फ हम डेढ़ सौ रुपया का एक सामान बेचे हैं, बोहनी किए हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कमाई है आज का हमारा कि आज पाँच एक एक सौ पचपन दिन के बाद आज हम अपना दुकान खोल करके सम्मान पूर्वक बैठे हैं।
हाँ।
यही आज की कमाई है हमारी।
अच्छा, तो कैसे बीता छः महीना? सब मतलब जितना आपका सदस्य लोग है सबसे चंदा वंदा किए थे?
नहीं सर, पाँच महीना हम लोग मार्केट में लॉकडाउन में भी छुप छुपा के आते थे और यहाँ दुख सुख बांटते थे।
तो अच्छा,
उतना ही नहीं, आपको एक बात और जानकारी दे दें, दुकानदार लोग ही आपस में जो अपने में लाचार लोग थे उनको भी राशन पानी सहयोग करते थे हम लोग अपने में।
तो रांची में इतना दयानवीर लोग बांट रहा था, इतना सरकार बांट रही थी, आप लोग को अनाजे नहीं मिला कि आपस में वितरण करना पड़ा?
जो लोग लाचार थे। बताइए ना, किसको कौन वेंडर को दे रहा था? वेंडर को राज्य सरकार एको रुपया दिया है? एगो जो लोन वाला है पीएम स्वनिधि, उसो में इतना है, सौंसे परिवार के आधार कार्ड लगाओ, ये लगाओ, कुछ नहीं, वो नहीं मिलना है।
पीएम से नहीं मिला पैसा उसमें?
किसको मिला है?
दस परसेंट आदमी नहीं ले पाएगा। बस उसको
पचास पचास हज़ार रुपया तो फ्री में दे रहा था जी, बिना कुछ पूछे उछे।
वो तो जो मुद्रा लोन था वो अलग था। पीएम
नहीं नहीं, ये जो अभी था जो इसमें दस हज़ार तक था कि दस हज़ार शुरू में मिलेगा, पचास हज़ार वाला तो बोल रहा था आधार कार्ड दीजिए पैसा लीजिए।
पीएम स्वनिधि वाला में दस हजार रुपया का प्रावधान है।
हाँ।
उसमें वो जितना आप लोग लिख पढ़ रहे हैं ना, लोग बता रहा है, वैसा नहीं है।
हाँ। सब झूठ बोल रहा है।
अप्लाई किया है वो लोग से पूछिए, जितना लोग है सौ में
सब कोई अप्लाई किया था दस दस हज़ार। अरे कैमरा देख के झूठ नहीं ना बोल रहा है जी आई।
उसका प्रूफ है प्रूफ है हमारे पास।
हाँ?
उसका प्रूफ है हमारे पास कि हम लोग अप्लाई किया उसका प्रूफ है।
आ, किसी को दसों हज़ार नहीं मिला है।
अभी तक नहीं मिला। दस बीस आदमी को सिर्फ़ मिला होगा।
अभी पूरे शहर में अगर पूरे स्टेट में दस परसेंट हॉकर को अगर मिल जाएगा तो बहुत बड़ी उपलब्धि होगी।
लॉलीपॉप है।
दस परसेंट को।
तो हम लोग इतना झूठों के लिखा पढ़ी कर रहे हैं जी।
सही बात है, वो भूल भुलैया है सब कुछ, कुछ नहीं है। गाइडलाइन है, एक साल बाद किस्त चुकाना है। बैंक वाले कहते हैं लोन लिखा हुआ है, हम सब लोन का जो प्रोसेस है उस सारा पेपर कंप्लीट करवाएँगे तब दस हजार देंगे, कल हुए से जो है किस्त चालू हो जाएगा, ये कहता है। बोले लोन लिख दिए प्रधानमंत्री काहे नहीं दे दिए आप लोगों को पाँच पाँच हजार ऐसे ही सहायता राशि, वो ना दे देते।
अच्छा ये पाँच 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 सौ रुपया तो आया होगा ना पीएम वाला?
कुछ नहीं आया कुछ नहीं आया।
है, गरीब झूठ बोल रहा है। पाँच सौ रुपया महिला का अकाउंट में।
कुछ लोग का आया होगा हम लोग का नहीं आया।
अरे पुरुष का नहीं था।
महिला का भी जो उसका।
हाँ महिला का जनधन खाता में।
जिसका जनधन खाता खुला हुआ होगा उसको आया होगा, हम लोग को वो सब नहीं मिला है।
हाँ।
और किसी किसी तरह का कोई राहत नहीं, कुछ नहीं।
तो आप लोग करंट अकाउंट खुलवाए थे।
और दुकान खुलवाने के लिए भी महीनों जो है सो जद्दोजहद करना पड़ा है। लास्ट में देखिए कुछ नहीं हुआ तो आप ही का जो है सो भाषा इस्तेमाल किए हम लोग कि पाँच महीने से हमारा दुकान लॉक है, मुख्यमंत्री सरकार बताएँ हम क्या खाएँ कहाँ जाएँ, यही नारा के साथ हम लोग बैठे तो ये परमिशन मिला है।
चलिए तब तो अभी तो आदमी भी टूटल है मतलब ग्राहक भी कितना खर्चा वर्चा कर रहा है आके खरीद रहा है। रेट वेट नहीं ना बढ़ाए आप लोग?
नहीं सर, रेट कहाँ से बढ़ाएँगे, अभी तो आधा आधा माल नुकसान हो गया हम लोग का, बहुत लोगों का माल खराब हो गया अंदर रहने के कारण।
हाँ? अच्छा एगो देखिए हमको बहुत लोग आया कस्टमर लोग जो यहाँ परचेस करता है वो लोग यूनियन बना के कागजे पे यूनियन बनाया। कहा कि उन लोग को बोलिए कुछ डिस्काउंट करेगा। का है का है कि हम लोग पहले दो रुपया में टेंपू में पाँच रुपया में चल जाते थे, अब पचास रुपया जाते हैं तब अटल वेंडर मार्केट पहुँचते हैं। तो बोलता है वो वाला कंपनसेशन कर दे कम से कम।
एक बात आपको बताना चाहते हैं बाबा, हमारा कस्टमर सड़क पे भी जो है ना, एकदम जो साधारण परिवार का है वही मेरा कस्टमर था।
हाँ। हाँ।
और हम लोग ये 170 का खरीद के लाएंगे, 200 में बेच देंगे। न इसमें कोई टैक्स लगाते हैं ना कुछ लगाते हैं हम लोग। हम लोग जितना कम प्राइस में बेचते हैं, यही तो कारण है कि कोई नहीं चाहता है कि वेंडर मार्केट विकास करे। यही कारण है पूंजीपति लोग हमेशा टारगेट करते आया है हॉकर लोग को, वेंडर लोग को।
अच्छा, चोरी छुपे बेचे बेचे छह महीना में कहीं माल?
नहीं सर, कहीं नहीं, किसी भी नहीं।
हाँ, महाराज ईद बीत गया, बकरीद बेच गया, बेचबे नहीं किया माल।
कुछ लोग कितना परसेंट, दो चार परसेंट लोग कोई लगाया होगा, हम लोग कोई नहीं। वेंडर मार्केट का भी दस बीस लोग लगा रहा था इधर।
तो सब मतलब यहाँ कर्जे में आ गया, सब बैठ के खाया छह महीने।
आप बात कीजिए ना बाबा, आप बात कीजिए ना सबसे।
हम लोग तो ब्याज में लेके पैसा खाए हैं सर।
हाँ?
हम लोग तो इंटरेस्ट में पैसा लिए, जो इंटरेस्ट में जो लगाता है दस दस हजार का बारह हजार दे के लिए।
क्या करेंगे, जिंदा तो रहना है ना।
बाल बच्चा कैसे पोसे कैसे पाले वो तो हम जानता है, भगवान जानता है।
ये बाबा एक चीज और सुनिए, दुकान तो खुल गया, लेकिन आज से डर है कि महाजन अब शाम को आना शुरू हो जाएगा कि भाई हमको दो, और यहाँ बोहनी बटा पर अभी आफत है, ये भी चिंता सता रहा है क्योंकि उनका भी लॉक
हाँ। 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 अच्छा, तो महाजन लोग सुन ले रे भाई, अभी लोग को रिलैक्सेशन दे, कितना महीना का रिलैक्सेशन?
भाई चलने लगेगा तो यही माल को बेचेंगे, फिर खरीदेंगे उनसे।
अच्छा, तो कम से कम दो महीना का आप लोग रिलैक्सेशन दीजिए, तब तक ये लोग टाइट हो जाएगा। अब ऐसा वैसन होशियार रहेगा तो क्या चलेगा? पूरा बादल से अनहरिया छैले है, आई चश्मा बेच रहा है। अरे आपका पहनिया हुआ है?
हो गया सर,
क्या खरीद रहा है जी चश्मा आज के डेट में? ऐसे ही अंधेरा छाया हुआ है, पानी बटा हुआ है।
बोहनी बेटा हो गया सर, हो गया।
ठीक है, जाए दीजिए। बच्चा लोग का ही शुरू से ही चश्मा बेचारे बेचते हैं। अब बुजुर्ग लोग का भी कहते हैं कि भाई बरसात हो तो क्या हुआ, चारों तरफ अंधेरा पर चश्मा बिक रहा, बेचे वाला चाहिए भाई।
कोरोना आँख में भी घुस रहा है ना, इसलिए चश्मा पहनना जरूरी है।
सुने, हाँ कंघियो बेचा। आपका कैसा बीता पूरा छह महीना?
बहुत खराब।
बहुत खराब।
तो लॉकडाउन में खराब है ना बीतेगा जी।
का मतलब कपड़ा खाली नहीं खरीद पाए इसलिए खराब।
कपड़ा का खाना पीना हर चीज का दुश्वारी हुआ। दवा बीरो हर चीज का दुश्वारी हुआ।
ओ तेरी, सबका एक्सपीरियंस ठीक ना है। देखिए छह महीना में जैसे जैसे तो बीत गया। अब यहाँ जो लोग खरीदार हैं कम से कम उनको आग्रह है कि आके ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ अटल वेंडर मार्केट में मार्केटिंग करें, ताकि इन लोग का भी अच्छा दिन आए। हम जा रहे हैं, bye bye.
Thefollowup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.